Hello Friends, Welcome back to my channel आज हम थोड़ी डिफिर्ट तरीके से खीर बनाएंगे मैंने थोड़ी से चावर बिखोंगे रखेते हैं वेको दो कटोगी खीर बनाने इसलिए हम इसमें अमुल घी डालेंगे यह थोड़ी डिफिर्ट तरीके से इसलिए हम चावर को थोड़ा से फ्राइ करेंगे गोल्डन ब्राउन तक में इसको फ्राइ करेंगे अब इनको निकाल लेंगे वार्ज में चावर अमने निकाल लिए अब इसी में ड्राइफ फूद पूझेंगे थोड़ा आप में में ने केल और इसको करेंगे हो थोड़ी दे ट्राइफूल्स बूंज़ने हैं इसे ट्राइफूल्स हमारे बूं चुके हैं इनको निकाल लेंगे दूद हमारा बॉइल हो चुके हैं वैसमें चावल लनेंगे अब इसको मिक्स करते रहना है अब इसको मिक्स करते रहना है अब तक पगना चाएं दूद फगने के साथ साथ हम इस पे एलाइची छोटी वाली डलेंगे जिसमें फ्लीवर अच्छा आजाएं लैची के बादे मिस्ट में तोड़ा केसल भी डालेंगे अच्छा सा फ्लीवर ट्रांगा चाएं और इसको मिक्स करते रहना है छोड़ना नहीं है मैंने फ्लेम लो किया है हम इसमें तोड़ी किसमेस भी डालेंगे तो अच्छा तोड़ीक सा पग जाएं किसमेस भी डालेंगे इसको गुमाएंगे इसको पंदा से बीस में घुमाते ही रहना है देखिए थोड़े थोड़े चावाल लंबे हुए पके देंगे अभी देखिए देखिए अभी पके दिया है दीरे दीरे पकेंगे घुमाते रहना हुलिकी आँच में फ्लेम स्लोई करिएगा चावल देखिए थोड़ा असा हफ रही हो के बारे आसी एम को मिक्स करते रहना चावल और अब देखिए दूद के तख कम हो गया पकाते पकाते 15-20 में इसको पकाया है थोड़ा थोड़ा चावल पक गया है दूद बहुत कम होता जा रहा है इसमें अब ड्राइफूट्स भी डाल देंगे तर देखिए पकना जोगी है इसको मिक्स करते रहना झाल को झाल को झाल? अब पकना जब दिया है पके नहीं है शावल चावल हुआ रफ पक चुके हैं तो हम इसमें ग्राइंड हुआ नारियर डालेंगे नारियर डाल दिया है अच्छेट पक जाए इससे सारे ट्राइफ पॉर्समें डाल देया है अब इसके में हम स्विछ चीनी डालेंगे एक दो तीन चाल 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 चीनी डाली इसमें अच्छे त्रीक से मिक्स कर देगे थोड़ी दिर ऐसी इसको गिलाते लाना है हमारी खीर बनके हो गई है ते यार इस खीर हमारी बनके हो गए थे और उसको कर्मा क्रेम सर्फ करेंगे मैंने इसको पूर्समें के लिए बनाया था स्पेश लिए और किसी भी क्रेजन पिखा सकता है खीर ठीक और ट्राइफूट्स मिक्स करके अच्छे से बनी हुए है हमारी खीर बनके हो गए देयार मैं इसको अटोरी में सर्फ कर दिया है अगर मंगर में इसको का सकते हैं